आशाण माह के बाद सावन का महीना शुबू हो चुका है हिंदू धर्म में सावन माह का विशेश महत्व बताया गया है कहते हैं कि सावन में भगवान श्रिव की कृपा पाने के लिए उन्हें नियमित रूप से जल अर्पित करना चाहिए वहीं इस बार के सावन की बात करें तो 2022 का ये सावन माह और भी ज्यादा खास है इस पूरे माह में भगवान शिव की ही नहीं बलकि मा लक्ष्मी के कृपा भी बनसने वाली है मा लक्ष्मी की कृपा को लेकर कुछ राशी के जातक खास लगी है उन्हें सावन मा हमें धनकी देवी का अशरवाद मिलेगा ऐसे में आईए जानते हैं कि शुरू हो चुका महीना कि इन राशी के जातकों के लिए बेहत खास होने माला है लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल न्यूज नेशन श्रद्धा अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी ही कर लें इसके साथ ही बेला आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी कोई नया वी टियो आई तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिले धनूराशी सावन का महीना धनूराशी वालों के लिए शुपफलदाई रहने वाला है इस दौरान उन्हें किसी नए काम की जिम्मेदारी मिल सकती है इस दौरान बदोन्नती की संभावना नजर आ रही है जोतिश शास्त्र के अनुसार संपत्ती खरीदने और नया कारोबार शुरू करने के लिए भी ये समय बहुत अनुकूल है मीन राशी ये राशी के जातक भी सावन माह में मालक्षमी के क्रिपा पाएंगे यह महीना दान पुर्णे के लिए अच्छा रहेगा जितना संभव हो सके इस माह में दान करें इतना ही नहीं इस माह में वाहन खरीदने की सोच रहे हैं तो ये समय आपके अनुकूल है मिथुन राशी, जोतिश रास्त्र के अनुसार, सावन का महीना मिथुन राशी वालों के लिए भी धेर सारी खुशिया लाने वाला है इस माह में किसी जरूरत मंद की मदद करने से लाब होगा पोट का चहरी का अगर कोई मामला चल रहा है तो वो भी इस महीने में सुलच सकता है तुला राशी, सावन माह में इस राशी के जात्तकों का भी समाज में मान सम्मान बढ़ेगा इस राशी के लोगों पर मा सरस्वती और मा लक्ष्मी दोनों के क्रिपा बढ़सेगी वानी के कारण समाज में सम्मान मिलेगा राजनीती में जाने की सोच रही है तो ये समय आपके अनुकूल है फिलहाल के लिए इतना ही आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा और आप कौन से टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूले